हेलो दोस्तों, आज की सीरीज में हम लोग 4 january 2022 को जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए थे उन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार विद्यार्थियों को व्याकरणिक संरचनाओं को समझने के लिए भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए? ऑप्शन फर्स्ट है समृद्ध लिखित सामग्री प्रदान करें और विद्यार्थियों को विभिन्न संरचनाओं की खोज करने दें। सेकंड है विद्यार्थियों को अधिक से अधिक व्याकरणिक अभ्यास करने के लिए दें। थर्ड है विद्यार्थियों को पुस्तक से संरचनाओं को याद करने के लिए कहें। फोर्थ है विद्यार्थियों को विभिन्न संरचनाओं पर कोई एक प्रदत्त कार्य दें। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए। जैसा कि क्वेश्चन को आप समझ पा रहे होंगे, जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार विद्यार्थियों को व्याकरणिक संरचनाओं को समझने के लिए भाषा शिक्षक को क्या करना चाहिए? विद्यार्थियों को विभिन्न संरचनाओं पर कोई एक प्रदत्त कार्य दें, ये आपका बेस्ट आंसर नहीं होगा। विद्यार्थियों को पुस्तक से संरचनाओं को याद करने के लिए कहें, याद करने के लिए नहीं कहेंगे, ये भी हमारा कट जाएगा। विद्यार्थियों को अधिक से अधिक व्याकरणिक अभ्यास करने के लिए दें, ये भी आपका नहीं होगा। यानी समृद्ध लिखित सामग्री प्रदान करें और विद्यार्थियों को विभिन्न संरचनाओं की खोज करने दें, दोस्तों ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा में चर्चा के दौरान कक्षा पाँच की एक विद्यार्थी भ्रष्टाचार के कारणों पर अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करती है। इस दौरान न तो वह दूसरों के विचारों से सहमति प्रकट कर रही है और न ही वह दूसरे के नज़रिए से विषय वस्तु को देखने की कोशिश कर रही है। पियाजे के अनुसार वह किस प्रकार के भाषण में शामिल है? ऑप्शन फर्स्ट है आत्मकेंद्रित भाषण, सेकंड है सामाजिक भाषण, थर्ड है व्यक्तिगत भाषण, फोर्थ है निजी भाषण। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए और ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। ये सारे क्वेश्चन दोस्तों आपके 4 january 2022 को पूछे गए हैं hindi के, तो इसका आंसर करिए। कक्षा में चर्चा के दौरान कक्षा पाँच की एक विद्यार्थी भ्रष्टाचार के कारणों पर अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करती है। इस दौरान न तो वह दूसरों के विचारों से सहमति प्रकट कर रही है और न ही वह दूसरे के नज़रिए से विषय वस्तु को देखने की कोशिश कर रही है, यानी वो जो कुछ कर रही है खुद से कर रही है। तो ये क्या होगा? आत्मकेंद्रित भाषण होगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, पियाजे के अनुसार भाषा का विकास किससे किस तक होता है? ऑप्शन फर्स्ट है निजी से व्यक्तिगत, या फिर सेकंड है निजी से सामाजिकृत, थर्ड है आत्मकेंद्रित से सामाजिक, फोर्थ है सामाजिक से आत्मकेंद्रित। दोस्तों इस सारे सीरीज में कोई कहना ही नहीं है कि कौन सा क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं है, सारे क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं, तो सारे क्वेश्चन पर आप लोग ध्यान दीजिएगा। पियाजे के अनुसार भाषा के विकास दोस्तों आत्मकेंद्रित से सामाजिक तक होता है, यानी थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्टीफन क्रेशन के अनुसार कौन सी अचेतन प्रक्रिया है? ऑप्शन फर्स्ट है सीखना, सेकंड है अर्जन, थर्ड है सुनना, फोर्थ है संप्रेषण। तो दोस्तों स्टीफन क्रेशन के अनुसार कौन सी अचेतन प्रक्रिया है, आप लोग अपना आंसर करिए। तो दोस्तों अर्जन हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, यानी सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के आधार पर पठन कौशल से क्या तात्पर्य है। दोस्तों यहाँ से 2005 से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, 2020 से पूछे जा रहे हैं, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा। फर्स्ट है शुद्ध उच्चारण करना, सेकंड है अक्षरों को पढ़ना, थर्ड है समझ के साथ पढ़ना, फोर्थ है कठिन वाक्यों को पढ़ना। जैसा कि क्वेश्चन में आप देख पा रहे होंगे, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 के आधार पर पठन कौशल से क्या तात्पर्य है, तो हमें बताना है समझ के साथ पढ़ना, अक्षरों को पढ़ना, ये हमारा बेस्ट आंसर नहीं, शुद्ध उच्चारण करना ये भी, यानी समझ के साथ पढ़ना ये हमारा करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन थर्ड। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, कुल भौतिक प्रतिक्रिया टीआरपी में किसकी केंद्रीय भूमिका होती है। ऑप्शन फर्स्ट है शिक्षक की, सेकंड है अभिभावक की, थर्ड है परिवार की, फोर्थ है विद्यार्थी की। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, कुल भौतिक प्रतिक्रिया यानी टीआरपी में किसकी केंद्रीय भूमिका होती है। तो दोस्तों इसमें जो होती है वो शिक्षक की होती है, यानी फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समग्र भाषा उपागम में भाषा अधिगम के लिए एक उपकरण के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन फर्स्ट है क्रिया, सेकंड है साहित्य, थर्ड है बाल कविताएं, फोर्थ है खिलौने। तो इसका आंसर आप लोग करिए, समग्र भाषा उपागम में भाषा अधिगम के लिए एक उपकरण के रूप में क्या प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये साहित्य जो है ये प्रयोग किया जाता है, यानी सेकंड ऑप्शन हमारा करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, ट्रांस लैंग्वेजिंग एक भाषा से दूसरी भाषा में जाना के संबंध में इन कथनों अ और ब पर विचार करें। अ दिया है ट्रांसलैंग्वेजिंग बहुभाषावाद का एक लचीला स्वरूप है। ब दिया है ट्रांसलैंग्वेजिंग संप्रेषण क्षमता के संवर्धन के लिए जानी गई भाषाओं के बीच एक भाषा से दूसरी में व्यवहार करना है। ऑप्शन फर्स्ट है अ सही है, ब गलत है, सेकंड है अ गलत है, ब सही है, थर्ड है अ और ब दोनों सही है, फोर्थ है अ और ब दोनों गलत है। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, ट्रांस लैंग्वेजिंग बहुभाषावाद का एक लचीला स्वरूप है, ये तो हमारा सही है। ट्रांस लैंग्वेजिंग संप्रेषण क्षमता के समर्थन के लिए जानी गई भाषाओं के बीच एक भाषा से दूसरे में व्यवहार करना है, ये भी हमारा करेक्ट है, यानी अ और ब दोनों सही है। तो आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे थर्ड ऑप्शन में अ और ब दोनों सही है, हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, एक विद्यार्थी जिसके घर की भाषा और विद्यालय की भाषा अलग अलग है, आप एक संसाधन के रूप में उसकी कैसी मदद कर सकते हैं, कैसे मदद कर सकते हैं। फर्स्ट है उसे कक्षा में अधिक समय और ध्यान देकर, सेकंड है कक्षा में बहुभाषिकता को संसाधन के रूप में उपयोग करके, थर्ड है इसको गृह कार्य से संबंधित कार्यों में लचीलापन दे करके, फोर्थ है कक्षा में उसकी मातृभाषा में शिक्षण करके। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, जैसा कि मैंने कहा सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोग करिए।
और दोस्तों वीडियो को आप लोग प्लीज़ लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करिए। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। आपके जो कमेंट आ रहे हैं, मैंने बताया था कि आप लोग अपना फीडबैक देते रहना, यानी दस क्वेश्चन आप करते हो इसमें से आपका कितना करेक्ट होता है। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका नाइन टेन इतना रहता है, तो बहुत खुशी होती है देख के कि आपकी तैयारी जो है अच्छी है, आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका आंसर करिए। इसी तरह आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। दोस्तों कक्षा में बहुभाषिकता को संसाधन के रूप में उपयोग करके ये हमारा करेक्ट आंसर होने, यानी सेकेंड ऑप्शन आप देख पा रहे होंगे ये करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और इस सीरीज का आज का लास्ट क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, निम्नलिखित में से कौन सा लेखन कौशल का उच्चतम स्तर है? ऑप्शन फर्स्ट है सही वर्तनी, सेकंड है संयुक्ताक्षर लिखना, थर्ड है लेख लिखना, फोर्थ है वाक्यों में कठिन शब्दों का प्रयोग करना। जैसा कि आप क्वेश्चन में पढ़ पा रहे हो, निम्नलिखित में से कौन सा लेखन कौशल का उच्चतम स्तर है, हमें लेखन कौशल का बताना है। तो सही वर्तनी तो नहीं होगा, संयुक्ताक्षर लिखना ये भी नहीं होगा, वाक्यों में कठिन शब्दों का प्रयोग करना ये भी हमारा नहीं होगा, यानी लेख लिखना ये हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आज के दस क्वेश्चन। और दोस्तों ये क्वेश्चन जो है आपके चार january 2022 को पूछे गए हैं, तो इन क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा क्योंकि क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। जैसा कि अट्ठाईस उनतीस को आपका जो पेपर हुआ है उसमें भी क्वेश्चन ज़्यादातर रिपीटेड थे, तो इन सारे क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा। बाकी ईवीएस और सीडीपी की भी मैं दे रही हूँ, वो भी आज चार जनवरी को जो आपके पेपर में पूछे गए थे क्वेश्चन वो भी आज ईवीएस और सीडीपी के मैं दूंगी, उसको भी देखिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नई सीरीज के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।